नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज हम एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पे डिस्कस करने वाले हैं। सब्जेक्ट का नाम आपको दिख ही गया है कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग, और इसमें से हम एक टॉपिक जो कि ले रहे हैं वो टॉपिक है immunization. ये एक ऐसा टॉपिक है जिसमें से हर एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम में हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाता है। जिन्होंने दस पंद्रह एग्जाम दे दिए, जिन्होंने चार पाँच एग्जाम दिए, उन सबको पता है कि यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाता है। हंड्रेड परसेंट यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। एग्जाम चाहे आपके सेंटर की हो, चाहे एग्जाम आपके स्टेट की हो, हर एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाता है। तो दोस्तों इस टॉपिक को अच्छे से याद कर लेना, मैं आपको हर एक चीज़ शॉर्ट एंड स्वीट में बहुत ही अच्छे तरीके से बताने वाला हूं, तो आप मेरे साथ अंत तक ज़रूर बने रहिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को भी दबा लीजिएगा, ताकि आपको हर एक लेटेस्ट वीडियोज़ के अपडेट जल्दी से जल्दी मिलते रहे। तो चलिए जानते हैं immunization के इस टॉपिक को बहुत ही अच्छे से और सरल तरीके से। देखिए सबसे पहले हम जानेंगे evolution of the immunization programme in India, यानी कि इंडिया के अंदर जो immunization प्रोग्राम स्टार्ट हुए हैं और जो लॉन्च हुए हैं वो कब कब हुए हैं, ये हम सबसे पहले देख लेते हैं, क्योंकि यहाँ से भी बहुत बार क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं। सबसे पहले देखिए ईपीआई यानी expanded programme of immunization. EPI जब भी आपको पूछे आंसर में कर दीजिएगा 1978, बहुत बार ही पूछा भी जा चुका है और आगे भी पूछा जाएगा। एक्सपांडेड प्रोग्राम ऑफ immunization जो है वो 1978 में स्टार्ट हुआ था। नेक्स्ट आपको पूछा जा सकता है यूआईपी, और ये पूछा भी जाता है। यूआईपी यानी कि यूनिवर्सल immunization प्रोग्राम, ये स्टार्ट हुआ था 1985, उन्नीस सौ पिचासी में। नेक्स्ट आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है technology mission on immunization monitoring under PMO 20 point programme, ये कब लॉन्च हुआ है, तो आप आंसर कर देना उन्नीस सौ छियासी में। नेक्स्ट आपको क्वेश्चन, और ये बहुत बार पूछा भी जा चुका है और आगे भी पूछा जाएगा, सी एस एस एम, इसकी शॉर्ट फॉर्म क्या है, सी एस एस एम यानी कि child survival and safe motherhood programme, ये उन्नीस सौ बानवे में स्टार्ट हुआ था, ये बहुत बार पूछा जा चुका है, है ना। नेक्स्ट देखिए रिप्रोडक्टिव चाइल्ड हेल्थ यानी आर सी एच फर्स्ट, ये लॉन्च हुआ था nineteen seven, nineteen ninety seven यानी कि उन्नीस सौ सत्तानवे में। नेक्स्ट आपको पूछा जा सकता है N R H M, N R H M की फुल फॉर्म है नेशनल रूरल हेल्थ मिशन, ये स्टार्ट हुआ था 2005 के अंदर। नेक्स्ट एन एच एम यानी नेशनल हेल्थ मिशन, ये स्टार्ट हुआ था 2013 में। और एक लास्ट जो, जो कि बहुत बार पूछा भी जा चुका है और आगे भी पूछा जाएगा, मिशन इंद्रधनुष, ये लॉन्च हुआ था 2014 के अंदर। चलिए अब हम जानते हैं यूनिवर्सल immunization प्रोग्राम के अंदर कौन-कौन सी वैक्सीन्स आती है, ये हम जान लेते हैं। देखिए यहाँ पे सबसे पहले है BCG, BCG vaccine under UIP आती है। नेक्स्ट DPT यानी diphtheria pertussis and tetanus toxoid, next OPV oral polio vaccine, next measles, next hepatitis B, next tetanus toxoid, next pentavalent vaccine, next Japanese encephalitis vaccine. अब यहाँ से क्वेश्चन क्या पूछा जा सकता है, यहाँ से आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा कि Pentavalent vaccine के अंदर कौन-कौन सी वैक्सीन इन्वॉल्व होती है, या फिर Pentavalent vaccine के अंदर कौन-कौन सी बीमारियों से बचाया जा सकता है। तो देखिए यहाँ पे आपको DPT यानी तीन जो वैक्सीन है ये तो हो गई आपकी DPT, नेक्स्ट है हेपेटाइटिस बी और नेक्स्ट है हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा बी। ये पांच प्रकार की वैक्सीन कंबाइन करके एक वैक्सीन बनाई गई है जिसका नाम है Pentavalent vaccine. ये पांच बीमारियों से बचाती है। ठीक है, अब हम इन वैक्सीन को अच्छे से शॉर्ट एंड स्वीट में जान लेते हैं। सबसे पहले देखिए BCG vaccine. यहाँ से पहला क्वेश्चन तो यही पूछा जाता है कि BCG vaccine किस टाइप की वैक्सीन है, तो आंसर में आप करना लाइव एटेन्यूएटेड वैक्सीन। या फिर आपको और किसी प्रकार से पूछा जाए BCG vaccine के बारे में तो आप आंसर करना फ्रीज ड्राइड बैक्टीरियल वैक्सीन। ये बैक्टीरियल वैक्सीन तो है लेकिन ये कैसी है, फ्रीज ड्राइड वैक्सीन है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं डोज। ये बहुत बार पूछा जाता है, बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि BCG की डोज सिक्स मंथ पे कितनी लगाते हैं। इस प्रकार से सवाल आपको पूछा जाता है। आप जाते हैं सीधे zero point zero five M L के ऊपर, तो आपका आंसर क्या हो जाता है, गलत हो जाता है। तो ध्यान रखिएगा, मैं बता देता हूं आपको, डोज जो BCG की लगाई जाती है वो zero point zero five M L at birth पे लगाई जाती है, या फिर यूँ कह सकते हैं within twenty eight days, within twenty eight days हम जो डोज लगाएंगे वो zero point zero five M L लगाएंगे। यहाँ पे एक्सप्लेनेशन के अंदर आपको और भी दे रखा है, बर्थ टू वन मंथ, एक महीने तक आप zero point zero five M L vaccine की डोज लगा सकते हैं। देन इसके बाद एक महीना गुजर गया, BCG की वैक्सीन बच्चे की नहीं लगी, तो उसके बाद जो वैक्सीन लगनी है BCG की वो zero point one M L लगनी है। और ये जो वैक्सीन आप लगाएंगे zero point one M L वो एक महीने बाद से लगा सकते हैं और एक साल से पहले आप लगा सकते हैं। वैक्सीन आपको एक बार लगानी है, लेकिन एक महीने के बाद जब आप वैक्सीन लगा रहे हैं और एक साल के अंदर अंदर आप अगर वैक्सीन लगा रहे हैं तो zero point one M L dose आपको लगानी होगी। चलिए नेक्स्ट जो आपको क्वेश्चन बहुत बार पूछा भी जाता है कि BCG को किस में डाइल्यूट करते हैं, यही सवाल बहुत बार पूछा भी जा चुका है और पूछा भी जाएगा। तो यहाँ पर आप आंसर कर देना नॉर्मल सेलाइन, नॉर्मल सेलाइन के अंदर इसको डाइल्यूट करते हैं। नेक्स्ट आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा कि BCG को किस रूट से देते हैं, तो आंसर में आप कर देना इंट्राडर्मल। अब आपको ये भी दिया जाएगा कि राइट आर्म के अंदर की या लेफ्ट आर्म के अंदर, तो आप आंसर में क्या करिएगा, लेफ्ट आर्म।
अब ये भी आपको दिया जा सकता है कि जस्ट अबाउट द डेल्टोइड या फिर जस्ट बिलो द डेल्टोइड, इस प्रकार से भी आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो मतलब हर एक चीज़ को आप अच्छे से समझिए ना, अगर आप अच्छे से हर एक चीज़ को समझ के याद कर लेंगे तो क्वेश्चन कैसा भी पूछे आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। चलिए देखिए, आपको रूट पूछे इंटरडर्मल कर देना, लेफ्ट आर्म में इंटरडर्मल ये लगाई जाती है और कहाँ पर, जस्ट अबाउट द डेल्टोइड. और यहाँ पे जो सिरिंज यूज ली जाती है वो कौन सी ली जाती है, 26 गैज नीडल, जो भी 26 गैज की नीडल होती है वो हम यूज़ करते हैं। अब देखिए यहाँ पे दो नोट लिखे आ रहे हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए क्या है पहला note, do not clean the injection site with antiseptic, it may affect the vaccine efficacy. यानी जब आपने वैक्सीन लगाई है उसके बाद में आपको किसी एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन से उसको क्लीन नहीं करना है, ना ही आपको रब करना है। अगर आप क्लीन उसको कर रहे हैं मतलब आप वैक्सीन की जो एफिकेसी है उसको आप अफेक्ट कर रहे हैं, वो वैक्सीन जो काम करना चाहती थी वो वैक्सीन उतना काम नहीं कर पाएगी, ठीक है। तो आपको किसी प्रकार से यहाँ पे इस इंजेक्शन साइट को क्लीन नहीं करना है। नेक्स्ट है after reconstitution the vaccine can be used within four hours. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट नोट है। अगर आपने एक बार वैक्सीन रिकंस्टिट्यूट कर लिया, आपने एक बार एनएस के अंदर डाइल्यूट कर ली, तो उस वैक्सीन को विद इन फोर आवर, चार घंटे के अंदर अंदर आपको काम लेना है। उसके बाद उस वैक्सीन को काम में नहीं लेना है, डायरेक्टली आपको क्या करना है, डिस्कार्ड उस वैक्सीन को कर देना है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट नोट है दो जो आपको ध्यान रखने हैं। नेक्स्ट आपको यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कॉन्ट्रा इंडिकेशन, BCG की वैक्सीन किनको नहीं लगानी चाहिए। तो देखिए आपको जब भी ऐसा क्वेश्चन पूछा जाए तो आप आंसर में कर देना इम्यून कॉम्प्रोमाइज्ड जो भी पर्सनस है उनको हम BCG की वैक्सीन नहीं लगाते हैं। जैसे कि जिस बच्चे को एचआईवी इन्फेक्शन हो उसको हम BCG की वैक्सीन नहीं लगाएंगे। या फिर बच्चा चल रहा हो इम्यून सप्रेसिव थेरेपी यानी कि कॉर्टिकोस्टेरॉइड थेरेपी पे बच्चा चल रहा है तो उस बच्चे को भी हम BCG की वैक्सीन नहीं लगाएंगे, क्योंकि BCG की वैक्सीन जो है वो एक साल तक के बच्चे को ही लगा सकते हैं। उसकी डोज मैंने आपको बताई दी अलग अलग। अगर बे-, बेबी या फिर जो बच्चा है उसको एक्जिमा है या फिर इन्फेक्टिव डर्मेटोस, डर्मेटोसिस है तो उसको भी आपको नहीं लगाना है। और जो भी प्रेग्नेंट लेडीज़ है उनको भी BCG नहीं लगाना है, ठीक है। कहीं आप टीडी के भरोसे आप BCG कहीं लगा दो, ऐसा नहीं करना है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं एडवर्स इफेक्ट की। तो इसमें माइनर रिएक्शन जो है वो local pain, swelling and tenderness ये देखने को मिल सकता है। रेयर सीरियस एडवर्स रिएक्शन यानी जो, अ, सीरियस एडवर्स रिएक्शन है वो बहुत कम केसेज में देखने को मिलता है, वैसे कम केसेज में आपको देखने को मिलेंगे। तो ऐसे भी जो एडवर्स रिएक्शन है वो देखने को मिल सकते हैं बहुत रेयर केस में, ठीक है। Anaphylaxis, shock, seizure, hypotonic, hyporesponsive episode, encephalopathy, ऐसे भी कुछ सीरियस रिएक्शंस देखने को मिल सकते हैं, लेकिन बहुत रेयर केस के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट वैक्सीन है DPT vaccine यानी डिप्थीरिया, पर्ट्यूसिस एंड टिटनस। यहाँ से यही क्वेश्चंस बहुत बार पूछे जाते हैं कि डीपीटी कौन सी डिजीज से बचाती है, तो तीनों आप राइट आंसर कर देना, डिप्थीरिया, पर्ट्यूसिस एंड टिटनस। देखिए यहाँ पे DPT vaccine is combined vaccine which protect against three disease. ये कंबाइंड वैक्सीन होती है डीपीटी, जो तीन बीमारियों से बचाती है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, these antigen are absorbed on to aluminium phosphate to increase immunogenic effect and suspended in isotonic solution of sodium chloride. ये जो एंटीजन है ये एल्यूमिनियम फॉस्फेट में बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब हो जाते हैं, जिसकी वजह से इनकी जो इम्यूनोजेनिक इफेक्ट होता है वो बढ़ जाता है। और अगर isotonic solution sodium chloride use कर रहे हैं तो वो इसको यहाँ पे नहीं करना है, सस्पेंड करना है, अवॉइड करना है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए थायोमर्सल, यहाँ से बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो DPT vaccine होती है इसका प्रिजर्वेटिव्स क्या होता है, तो आप आंसर में करना थायोमर्सल। नेक्स्ट देखिए डोज, इसकी कितनी डोज लगती है, पाँच डोज टोटल लगती है। कब कब लगती है ये देख लीजिए, छः, दस और चौदह वीक पे ये तीन डोज होगी। Then जो फर्स्ट बूस्टर डोज लगती है वो कब लगती है, सोलह से चौबीस महीने पे, और जो सेकंड बूस्टर लगेगी वो पाँच साल पे लगेगी। और ये कितनी लगती है, zero point five M L intramuscularly इसको लगाया जाता है अपर आर्म के अंदर। तो ये सारे के सारे पॉइंट्स आप याद रखना, क्योंकि यहाँ से पूछा जाता है कि डीपीटी की कितनी में डोज जो है लगती है, तो आप आंसर में करना फाइव, वहाँ पे ऑप्शन में आपको दिया जाएगा थ्री फोर फाइव टू, तो आप थ्री जाएंगे क्योंकि आपने पढ़ा है छः दस चौदह, आप बूस्टर डोज को भूल जाते हैं तो आपका आंसर क्या हो जाता है, गलत हो जाता है। तो आप ध्यान रखिएगा, थोड़ा सा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ। रूट आप लोगों को पता चल गया है, इंट्रामस्कुलरली लगती है, लेकिन जो पाँच साल पे बूस्टर डोज लगती है उसकी बात हो रही है अपर आर्म में लगेगी। लेकिन इससे पहले जो भी वैक्सीन लग रही है वो कहाँ पे लगेगी, इंट्रामस्कुलर तो लगेगी, but anterior lateral side of mid thigh है वहाँ पर ये वैक्सीन लगती है, ठीक है। कॉन्ट्राइंडिकेशन की बात करते हैं, हाई फीवर और acute illness, presence of neurological disorder, किसी में न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है या फिर बहुत ज़्यादा फीवर है, इलनेस अगर बच्चे में हो रखी है तो उसमें DPT vaccine नहीं लगाना है, कुछ समय के लिए अवॉइड करना है जब तक वो ठीक ना हो जाए। नेक्स्ट एडवर्स इफेक्ट, वही एडवर्स इफेक्ट आपको देखने को मिल सकते हैं, लोकल जैसे पेन, रेडनेस और स्वेलिंग वहाँ पर देखने को मिल सकती है। सिस्टमेटिक में जैसे फीवर, डीपीटी की वैक्सीन जब भी लगती है तो बच्चे को फीवर आने के हंड्रेड परसेंट चांस होते हैं, तो उसको पैरासीटामोल की जो सिरप वगैरह है वो भी साथ में दी जाती है। देखिए सिस्टमेटिक जो है फीवर हो सकता है और चिल्स, जनरल मेलाइज, ये कुछ देखने को मिल सकता है। सीवियर एडवर्स इफेक्ट की बात करें तो seizures, hypotonic hyporesponsive episode, anaphylaxis, shock, ये सेम BCG की तरह देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट देखिए टीटी यानी टेटनस टॉक्साइड, ये देखिए क्या है, it is purified TT monovalent vaccine. ये जो टेटनस टॉक्साइड होती है ये मोनोवेलेंट वैक्सीन होती है और प्यूरिफाइड होती है। It contain five M L of vaccine with ten dose of zero point five M L each, यानी कि ये जो टीटी की जो वैक्सीन आती है ये पाँच एम एल में आती है और पाँच एम एल में कितनी डोज होती है, दस डोज हो जाती है, क्योंकि zero point five M L हम इसकी डोज लगाते हैं तो इसमें फाइव एम एल के अंदर कितनी हो जाएगी, दस डोज हो जाएगी। नेक्स्ट देखिए एफिकेसी इज ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट। बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि ऐसी कौन सी वो वैक्सीन है जिसकी एफिकेसी हंड्रेड परसेंट होती है, तो आंसर में आप कर देना टिटनस टॉक्सॉइड। और अगर आपको ये पूछे कि ऐसी कौन सी वो बीमारी है जो हंड्रेड परसेंट फेटल होती है, बहुत ही घातक होती है, तो आप आंसर में कर देना रेबीज़। ये भी बहुत बार पूछा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए डोज की बात करते हैं तो ये जो टीटी की वैक्सीन होती है वो दस साल और सोलह साल पे लगती है। कितनी, zero point five M L intramuscular route से लगती है और अपर आर्म के अंदर लगाई जाती है। देखिए नेक्स्ट फीमेल प्रेग्नेंट फीमेल्स, यहाँ से बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है, बहुत बार यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा चुका है और आगे भी पूछा जाएगा। प्रेग्नेंट फीमेल्स को भी टीटी की वैक्सीन लगती है, आप सभी को पता है दो डोज लगती है। देखिए यहाँ पे two dose of TT are given one month apart, यानी कि दो डोज टीटी की प्रेग्नेंट वुमेन को भी लगाई जाती है एक महीने के अंतराल से। वन मंथ अपार्ट का मतलब है एक महीने का गैप देना है। जैसे कि मान लीजिए आज कोई महिला वैक्सीन लगवा रही है टीटी की, तो एक महीने बाद में दूसरा टीका उसको लगाना है, ठीक है। First dose early in pregnancy, जैसे ही पता चलता है, as soon as pregnancy is diagnose, जैसे ही पता चलता है कि ये प्रेग्नेंट हो चुकी है, उस समय एक डोज उस महिला को लगाना है। और जो दूसरा डोज आप लगाएंगे वो चार वीक के बाद में, यानी कि एक महीने बाद में आप दूसरा टीका उसको लगा सकते हैं। ये इंपॉर्टेंट है। पहला टीका टीटी का कब लगाएंगे बहुत बार ये पूछा जा चुका है, तो आप ध्यान रखिएगा एज सुन एज पॉसिबल, जितना जल्दी हो सके, जैसे ही पता चले कि ये प्रेग्नेंट है तभी उसको टीटी का इंजेक्शन लगाना है। दूसरा कब लगाना है, चार वीक के बाद में, चार सप्ताह बाद में, या फिर एक महीने का अंतराल आप बोल सकते हैं। यहाँ से भी बहुत बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। फोर वीक कभी कभार देते हैं तो कभी कभार वन मंथ दे देते हैं। मंथ और वीक में आप कंफ्यूज हो जाते हैं, फिर वहाँ पे आप ढूंढ रहे होते हैं कि फोर वीक कहाँ है, है ना। तो आप जाते हैं फोर मंथ पे और उसको राइट करके आ जाते हैं और आपका आंसर क्या हो जाता है, गलत हो जाता है। थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, फोर वीक यानी वन मंथ। नेक्स्ट देखिए इसमें adverse effect, adverse effect same वहीं रहने वाले हैं। पेन हो सकता है, रेडनेस और स्वेलिंग होगी, सिस्टमेटिक में fever, chills and general malaise वगैरह ये देखने को मिल सकते हैं। नेक्स्ट देखिए measles vaccine. Measles vaccine it is a live attenuated and freeze dried vaccine. ये भी लाइव एटेन्यूएटेड है और फ्रीज ड्राइड वैक्सीन है। नेक्स्ट देखिए the vaccine comes in a five dose vial, each dose is zero point five M L. वही बात है कि पाँच डोज की ये वायल होती है जिसमें ज़ीरो पॉइंट फाइव एम एल प्रत्येक डोज लगानी होती है, ठीक है। इसको डाइल्यूट किस में करते हैं, डिस्टल वाटर। ध्यान रखिएगा BCG को तो हमने एनएस के अंदर डाइल्यूट किया है, और जो Measles vaccine है उसको हम किस में करेंगे डाइल्यूट, डिस्टल वाटर के अंदर। नेक्स्ट बात करते हैं first dose is given at nine month of age given. जैसे ही मतलब नाइन नौ महीने का बच्चा जब होता है उस दौरान पहली डोज मीजल्स की लगाई जाती है। Given subcutaneous at the right arm. बहुत बारी क्वेश्चन पूछा जाता है कि मीजल्स कौन से रूट से लगाई जाती है। ध्यान रखिएगा हमेशा हमेशा सब क्यूटेनियस रूट से लगती है मीजल्स वैक्सीन, और किधर, राइट आर्म के अंदर। बहुत बार इस प्रकार से क्वेश्चन आपको दिया जाता है, subcutaneous right arm, subcutaneous left arm, फिर आप हो जाते हैं लेफ्ट और राइट में कंफ्यूज और आप आंसर को गलत करके आते हैं। तो ध्यान रखिएगा सब क्यूटेनियस तो लगाते हैं लगाते हैं, लेकिन ये राइट आर्म के अंदर लगाई जाती है। नेक्स्ट देखिए, second dose is given at sixteen to twenty four month, सोलह से चौबीस महीने पे दूसरी डोज इसकी लगाई जाती है। Same as it is BCG की तरह इसको भी हम डाइल्यूट कर रहे हैं, तो यहाँ पर इसको भी डाइल्यूट किया है तो कब तक हम काम लेंगे, चार घंटे तक, तीन से चार घंटे में इसको यूटिलाइज करना है, उसके बाद में इसको डिस्कार्ड कर देना है। नेक्स्ट देखिए कॉन्ट्राइंडिकेशन, हाई ग्रेड फीवर अगर है तो मीजल्स नहीं लगाएंगे, सीवियर इलनेस है, प्रेगनेंसी है, इम्यून कॉम्प्रोमाइज्ड है, इम्यून सप्रेसिव थेरेपी चल रही है या फिर हिस्ट्री है वैक्सीन की एलर्जी की, तो उसको हम ये वैक्सीन नहीं लगाएंगे। नेक्स्ट देखिए एडवर्स इफेक्ट, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम। वैसे लोकल तो आप सभी को पता है वही है, pain, redness, swelling. Systematic toxic shock syndrome, आपको यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम कौन सी वैक्सीन का एडवर्स इफेक्ट है या फिर मीजल्स वैक्सीन की वजह से कौन सा एडवर्स इफेक्ट देखने को मिलेगा, वहां पर आपको ऑप्शन में दिया जाएगा टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम, तो ये आपको राइट आंसर वहां पर करना है। Toxic shock syndrome is a serious adverse effect. The child present with high grade fever, diarrhoea and vomiting. अगर टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम बच्चे को हो गया, ये सीरियस एडवर्स इफेक्ट है जो मीजल्स की वजह से हो सकता है। हाई ग्रेड फीवर आएगा, डायरिया होगा और वॉमिटिंग, ये कुछ उस बच्चे में देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट देखिए पोलियोमाइलाइटिस वैक्सीन। पोलियोमाइलाइटिस वैक्सीन की बात करते हैं तो यहाँ पे bivalent, bivalent oral polio vaccine, एक होती है ट्राइवेलेंट। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले देख रहे हैं हम बाईवेलेंट, यानी कि उसमें दो ही पोलियो वैक्सीन के स्ट्रेन होंगे। कौन कौन से होंगे देखिए, these live viral vaccine type first and type third polio virus यानी साबिन स्ट्रेन। और ये सवाल पूछा भी गया था शायद पिछली राजस्थान सी एच यू के एग्जाम में कि जो टाइप सेकंड है वो पोलियो का इराडिकेट हो चुका है। तो यहाँ पर ये बाईवेलेंट इसलिए कहा गया है कि जो टाइप फर्स्ट और टाइप थर्ड जो है वो अभी भी प्रेजेंट है, इसलिए इनके प्रति बाईवेलेंट OPV जो वैक्सीन है वो बन रही है। तो यहाँ पे जो बाईवेलेंट है वो टाइप फर्स्ट और टाइप थर्ड से बचाती है। ये ओरल है यानी कि लाइव है, तो ये क्या है साबिन, और साल्क जो है वो इनएक्टिवेटेड है, है ना।
नेक्स्ट देखिए इसमें earlier trivalent OPV used to be given but since 25 April 2016 only bivalent is to be used. इससे पहले जो बाइवेलेंट वैक्सीन यूज ली जा रही है 25 अप्रैल 2016 से पहले बाई जो है ट्राइवेलेंट OPV vaccine जो है वो यूज ली जाती थी, लेकिन 2016 के बाद 25 अप्रैल 2016 के बाद बाईवेलेंट वैक्सीन ही यूज ली जा रही है। जो टाइप सेकंड है वो इरेडिकेट हो चुका है। तो ये सवाल भी आपको पूछा जा सकता है। नेक्स्ट देखिए, two drop are given orally. ये जो ओपीवी की डोज होती है ये दो ड्रॉप जो है ओरली दी जाती है। कब कब दी जाती है ओपीवी? एट बर्थ पे and six, tenth and fourteenth week, छः, दस और चौदह वीक पे। बूस्टर डोज वहीं सोलह से चौबीस महीने की जब एज होती है बच्चे की उस दौरान इसकी बूस्टर डोज पिलाई जाती है। और जो ओपीवी होती है उसको within fifteen days after delivery within fifteen days पिलानी होती है। जैसे कि आपने पढ़ा है BCG, BCG आप एक साल तक दे सकते हैं, वैसे ही ओपीवी को विद इन फिफ्टीन डेज देना होता है। और जो हेपेटाइटिस बी है उसका first dose within twenty four hour लगना ही लगना चाहिए। अभी NORCET में भी पूछा गया था कि इनमें से कौन सी वो वैक्सीन है जो एट बर्थ पे लगाई जाती है, वहाँ पे BCG भी दी गई थी और वहाँ पे हेपेटाइटिस बी भी दिया गया था। तो हेपेटाइटिस बी जो है वो विद इन ट्वेंटी फोर लगता है। बाकी जो BCG है उसको आप एक महीने तक लगा सकते हैं zero point zero five M L, और एक महीने बाद भी आप एक साल तक लगा सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, इनएक्टिवेटेड यानी कि साल्क पोलियो वैक्सीन। इनएक्टिवेटेड जो वैक्सीन होती है उनको साल्क वैक्सीन, आपने साल्क एंड साबिन का नाम सुना होगा। देखिए यहाँ पे it is a killed viral vaccine contain antigen against all the three strain. जो आईपीवी होती है इसमें किल्ड वायरल, इसको मतलब किल्ड करके जो भी वायरस होते हैं उनको किल करके बनाई जाती है। और ये क्या करती है, तीनों के तीनों स्ट्रेन, टाइप फर्स्ट, सेकंड और थर्ड जो पोलियो के स्ट्रेन है, तीनों के अगेंस्ट एंटीजन बनाने का काम करती है। नेक्स्ट देखिए HEPATITIS B vaccine, जिसके बारे में अभी मैंने चर्चा की थी। Hepatitis B vaccine within twenty four hour लगनी ही लगनी चाहिए। देखिए it is a recombinant DNA vaccine available as monovalent vaccine और as a part of pentavalent vaccine. ये हेपेटाइटिस बी जो वैक्सीन है ये डीएनए वैक्सीन का रिकॉम्बिनेंट होती है। इसको जो ये हेपेटाइटिस बी है ये मोनोवैलेंट वैक्सीन में अवेलेबल भी होती है, यानी कि सिंगल वैक्सीन भी ये अवेलेबल है और साथ ही साथ Pentavalent vaccine के अंदर भी ये अवेलेबल है, इसका भी ये पार्ट है। अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया था Pentavalent vaccine में कौन कौन सी आती है, वहाँ पे हेपेटाइटिस बी भी आप लोगों को बताया था। तो ये Pentavalent vaccine में भी आती है और ये सिंगल वैक्सीन हेपेटाइटिस बी की भी आती है। देखिए आगे एडजुवेंट, बात करते हैं एडजुवेंट की, तो यहाँ पर आंसर आप करना कि हेपेटाइटिस बी जो वैक्सीन है इसके लिए कौन सा एडजुवेंट यूज लेते हैं, तो वहाँ पर आपको बहुत सारे मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड, इस प्रकार से बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे। एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड आप राइट आंसर कर देना। डोज की बात करते हैं तो 0.5 एम एल इसकी डोज भी लगाई जाती है। रूट की बात करते हैं, इंट्रामस्कुलर रूट से लगती है, anterior lateral aspect of mid या फिर अपर थाई, यहाँ पर इंट्रामस्कुलर जो रूट है उसी से लगाएंगे। एंटीरियर लेटरल जो एस्पेक्ट होता है मिड थाई का, वहाँ से हम इस वैक्सीन को लगाएंगे। नेक्स्ट देखिए pentavalent vaccine. Pentavalent vaccine, the vaccine contain antigen for protection against 5 disease such as diphtheria, pertussis, tetanus, hepatitis B and Haemophilus influenza B. इसके बारे में मैंने चर्चा पहले कर ली है और फिर से आप देख लीजिए इसको और याद कर लीजिए। नेक्स्ट इसकी बात करते हैं डोज की। The dose is 0.5 M L intramuscular at anterior lateral aspect of mid thigh या upper thigh at 6, 10 and fourteen week of age. यानी कि जो Pentavalent vaccine है उसकी डोज कितने लगाते हैं, 0.5 एम एल इंट्रामस्कुलर रूट से लगा रहे हैं, रूट वही है anterior lateral aspect of mid thigh. कब कब लगाते हैं, 6, 10 और 14 वीक पे। अब बात करते हैं जो वैक्सीन्स है इनको स्टोर कितने टेम्परेचर पे करते हैं, plus two to plus eight degree centigrade. Next देखिए जापानीज एंसेफेलाइटिस वैक्सीन, यहाँ से भी बहुत बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Multi dose vial with 5 doses supplied with the diluent vial of 2.5 M L which contain phosphate buffer solution. ये जो जापानीज एंसेफेलाइटिस वैक्सीन है ये ऑलरेडी डाइल्यूट आती है, इसमें मल्टी डोज होती है, 5 डोज इसमें एक वाइल में निकल जाती है, ठीक है। और इसमें जो डाइल्यूएंट जो वाइल है वो ऑलरेडी डाइल्यूएंट आती है 2.5 एम एल के अंदर। अब इसमें जो 2.5 एम एल जो इसमें, अ, डाइल्यूएंट करते हैं, मतलब ये डाइल्यूएंट तो आती है लेकिन इसमें डाइल्यूएंट क्या करते हैं, एक बफर सॉल्यूशन आता है, कौन सा, फॉस्फेट बफर सॉल्यूशन, इसमें मिलाया जाता है। यानी जापानीज एंसेफेलाइटिस की जो वैक्सीन आती है ये डाइल्यूएंट वाइल के अंदर आती है और इसमें जो बफर सॉल्यूशन मिलाया जाता है वो कौन सा होता है, फॉस्फेट। ये भी आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखिए it is a live attenuated, ये एक लाइव एटीन्यूएटेड वैक्सीन है। इसकी स्ट्रेन दे रखी है यहाँ पे S A fourteen fourteen N two vaccine, ये इसकी स्ट्रेन है, ये लाइव एटीन्यूएटेड वैक्सीन है। नेक्स्ट देखिए 2 dose are given subcutaneous at upper arm. Very very important question यहाँ से बनेगा कि जापानीज एंसेफेलाइटिस वैक्सीन का रूट कौन सा है, तो आंसर में आप करना सबक्यूटेनियस। सेम मीजल्स का जो रूट है वही रूट इसका है, अपर आर्म के अंदर ही लगनी है, ठीक है। फर्स्ट डोज कब लगती है, 9 मंथ पे, एंड जो सेकंड डोज है वो 16 टू ट्वेंटी फोर्थ मंथ, यानी कि 16 से 24 महीने। सेम मीजल्स की तरह ही लगाना है इसको भी, जापानीज एंसेफेलाइटिस की वैक्सीन को भी। नेक्स्ट देखिए इसके एडवर्स रिएक्शन। एडवर्स रिएक्शन की बात करते हैं तो यहाँ पे ओकेजनल, माइल्ड, लोकल और सिस्टमिक रिएक्शन जो है वो देखने को मिल सकते हैं। सेम वही जो आपने अभी तक पढ़ा है वही। कॉन्ट्रा इंडिकेशन, यानी कि किस किस कंडीशन में आपको ये वैक्सीन नहीं लगानी है। हाई फीवर है या फिर सीवियर मालनरिश बच्चा है या फिर एक्यूट इन्फेक्शियस डिजीज़ हो रखी है, ईयर इन्फेक्शन हो रखा है, tuberculosis, heart liver and kidney problem है, प्रेगनेंसी एंड कन्वल्जन्स आ रहे हैं, इम्यूनोसप्रेसिव थेरेपी पे चल रहा है, तो इन कंडीशंस में आपको कॉन्ट्राइंडिकेट करनी है, मतलब इसको नहीं लगाना है, यूज़ नहीं लेना है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे शेड्यूल और देख लेते हैं, इसके बाद अपना टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। देखिए यहाँ पे वैक्सीन जो मैंने आप लोगों को बता दिया वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे फिर से मिल जाएगी। वैक्सीन एंड इट्स प्रेजेंटेशन, जो वैक्सीन है वो किस फॉर्म में होती है वो सारी चीज़ें यहाँ पे दे रखी है। जैसे BCG, ये लाइफलाइज्ड वैक्सीन है, ये किससे बचाती है, ट्यूबरक्लोसिस से। रूट इसका क्या होता है, इंट्राडर्मल रूट होता है। डोज इसकी एक ही लगती है, वो चाहे एट बर्थ पे लगा दो या फिर नाइन मंथ पे आप लगा दो, लेकिन डोज आपकी चेंज हो जाएगी। जो आप लगा रहे हैं zero point zero five M L at birth से लेकर एक महीने तक, वो डोज एक महीने से एक साल तक चेंज हो जाएगी। Zero point one M L जो है वो आपको लगानी होगी। तो ये एट बर्थ पे लगती है, एक ही डोज इसकी लगती है। नेक्स्ट है OPV, ये लिक्विड वैक्सीन होती है, ये पोलियो से आपको बचाती है, मतलब जो भी बच्चा होता है उसको पोलियो से बचाती है और ये ऑरली दी जाती है। पाँच इसकी डोज होती है, कब कब लगती है ये आप यहाँ पर देख लीजिए, एट बर्थ पे, छः दस चौदह वीक पे और सोलह से चौबीस महीने पे। नेक्स्ट है हेपेटाइटिस बी, ये भी लिक्विड वैक्सीन होती है, हेपेटाइटिस बी से ये बचाती है, इंट्रामस्कुलरली ये लगती है, चार इसकी डोज होती है एट बर्थ पे और छः दस चौदह वीक पे। नेक्स्ट है DPT, ये लिक्विड वैक्सीन होती है, ये DPT से बचाती है, इंट्रामस्कुलरली रूट से ये भी लगती है और इसकी पाँच डोज कंप्लीट, टोटल जो डोज होती है वो कितनी होती है, पाँच, छः दस चौदह और सोलह से चौबीस महीने पे पहला बूस्टर और सेकंड जो बूस्टर है वो पाँच से छः साल पे। नेक्स्ट मीजल्स, ये भी लाइफलाइज्ड वैक्सीन है, मीजल्स से बचाती है, सबक्यूटेनियसली इसको एडमिनिस्टर किया जाता है, दो इसकी डोज लगती है नौ से बारह महीने पे और सोलह से चौबीस महीने पे। नेक्स्ट है एच आई बी यानी हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा बी, ये लिक्विड वैक्सीन है जो हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा बी वायरस से बचाती है और इंट्रामस्कुलरली ये लगती है, इसकी टोटल तीन डोज होती है छः दस एंड चौदह वीक पे। नेक्स्ट है जापानीज एनसेफेलाइटिस, ये भी लाइफलाइज्ड वैक्सीन है, जापानीज एनसेफेलाइटिस से बचाएगी, वही सबक्यूटेनियस ये भी लगनी है, दो डोज इसकी same as it is measles की तरह लगनी है, ठीक है। नेक्स्ट है टीटी वैक्सीन यानी टिटनस टॉक्सॉइड, ये लिक्विड वैक्सीन होती है, ये टिटनस से बचाती है, इंट्रामस्कुलरली लगती है, दो डोज इसकी लगती है दस और सोलह साल पे। बाकी प्रेग्नेंट वुमेन के लिए मैंने आपको बता दिया, वहाँ पे जैसे ही पता चले कि ये प्रेग्नेंट है उसी टाइम उसको एक वैक्सीन लगाना है और उसके चार वीक बाद यानी एक महीने बाद दूसरा वैक्सीन लगाना है, ठीक है। नेक्स्ट आईपीवी, ये भी पोलियो से बचाएगी, इंट्रामस्कुलरली लगती है, दो डोज इसकी टोटल लगती है छः वीक पे और चौदह वीक पे। नेक्स्ट है फ्रैक्शनल इंजेक्टेबल वैक्सीन, FIPV का नाम आपने सुना होगा, F I P V, F I P V, ये भी बहुत बार पूछा जाता है।
आईपीवी का आपको पता है कि इंट्रामस्कुलर लगती है, लेकिन एफआईपीवी जो लगती है वो कैसे लगती है, इंट्राडर्मल। इसकी भी दो डोज सेम वही, छः वीक और दस वीक। ये छः वीक और चौदह वीक पे आईपीवी है, एफआईपीवी छः वीक और दस वीक, दो डोज है। लेकिन ध्यान रखना ये ज़रूर, आईपीवी इंट्रामस्कुलर लगती है और एफआईपीवी इंट्राडर्मल लगती है। दोस्तों ये हमारा एक टॉपिक था, इसके रिगार्डिंग और भी वैसे बहुत सारे पॉइंट्स बनते हैं, लेकिन जितना कुछ इम्पोर्टेंट अपने को सीखना था वो मैंने आप लोगों को बता दिया है। ये pdf वगैरह जो है वो तो सिर्फ जिन्होंने कोर्स वगैरह बाई कर रखा है उनको दे दी जाएगी ये pdf, और जिन्होंने कोर्स बाई नहीं कर रखा है वो कोर्स बाई कर सकते हैं। आपको ऐप की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहाँ से आप अपना जो भी कोर्स परचेज करना चाहें वो आप कर सकते हैं। दोस्तों ये था एक छोटा सा टॉपिक immunization, जिसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस हर एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आते हैं, तो इसको आप अच्छे से याद कर लेना और, और अपने दोस्तों को भी शेयर ज़रूर कर देना। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को तो ज़रूर दबा लेना। फिर मिलते हैं दोस्तों एक नए टॉपिक के साथ, तब तक आप हमारे साथ बने रहिएगा। Thank you so very much.